कि कौनसी गुफा में ये फोन दबा पड़ा था जहांसे वीवून इस फोन को ढूंड के निकाला है और सुनाओ, सब बढ़िया नहीं, आज भी बढ़िया नहीं है अरे तुम्हारा बहुत बढ़िया है, बढ़िया पते है किसका नहीं है, वीवो का भाई अब वीवो ने क्या कर दिया यार देखो बड़ी सिंपल सी बात है 17 से 18 जा रुपे के प्राइस सेग्मेंट में Redmi Note 9 Pro Max, Poco X2, Realme 6 Pro ये तीनोई फोन्स काफी बढ़िया है अगर चाइनीज ब्रैंड नहीं लेना तो Samsung A50s 18,000 रुपे में बहुत अच्छा उप्शन है अब वीवो ने इसी प्राइस सेग्मेंट में कंपीट करने के लिए आज वीवो Y50 को लाँच कर दिया मुझे ऐसा फील हुआ कि वीवो Y50 इन चारो फोन से क्या ही कंपीट करेगा ये तो अपने ही वीवो Z1X से भी कंपीट नहीं कर सकता भाई जहां तक मुझे याद है वीवो Z1X तो 6-7 महीने पहले लाँच हुआ था भाई कसम से बतारों ये जो 2020 है ना ये मतलब मेरी तो समझ से ही भार है सब कुछ ही उल्टा हो रहा है अब ये वीवो Y50 को ही ले लो इस फोन में वीवो ने 6.53 इंचिस की Full HD Plus डिस्पले तो दी है बट ये IPS डिस्पले है वीवो Z1X में Full HD AMOLED डिस्पले दी गई है अगर बिल्ट कॉलिटी की बात करूँ तो Z1X में और वीवो Y50 दोनों महीं Polycarbonate Build Quality दी गई है करें तो वीवो Z1X Qualcomm Snapdragon 712 के साथ आता है लेकिन वीवो Y50 जो 1000 रुपे महंगा है 18,000 का फोन है इसमें वीवो ने Qualcomm Snapdragon 665 दिया है मेरको समझ नहीं आ रहा 2020 में मतलब ब्रैंट्स को हो क्या गया है Samsung Qualcomm Snapdragon 450 दे देता है MediaTek Helio P65 दे देता है और वीवो ने 18,000 रुपे के अंदर Qualcomm Snapdragon 665 कमाल है भाई मतलब कमाल ही हो रहा है MI A3 में और Realme 5i इन दोनों फोन्स में Snapdragon 665 मिलता है और इन दोनों ही फोन्स में मैंने थोड़े बहुत lag नोटिस करें है यूजर इंटरफेस में भी और जो basic applications होती है इन्स्टाग्राम, Flipkart, Swiggy इसमें भी न मतलब कुछ सर्च करो तो थोड़ा बहुत lag मैंने नोटिस करा है तो ये प्रोसेसर जदा powerful नहीं है इवन जब मैंने MI A3 और Realme 5i में PUBG खेली थी तो PUBG खेलने का experience भी मुझे बढ़िया नहीं लगा था काफी जदा frame drops देखने को मिलते हैं और Snapdragon 665 में मतलब PUBG मस नहीं चलती तो अब्विस सी बात है वीवो Y50 में भी जो PUBG खेलने के experience है वो बढ़िया नहीं मिलेगा वेरस वीवो Z1X में जो Qualcomm Snapdragon 712 है उसकी performance काफी बेटर है और PUBG खेलते टाइम भी जदा lags और frame drops ये जो वीवो Y50 में 126GB storage दी गई है न ये EMMC 5.1 है वेरस वीवो Z1X में RAM थोड़ी कम मिलती है 6GB है लेकिन जो 64GB storage दी गई है वो UFS 2.1 है और जब storage type बेटर होता है न तो app opening time भी जदा fast देखने को मिलता है और overall जो phone की performance होती है वो थोड़ी enhance हो जाती है और UFS 2.1 actually में काफी better है अगर आप उसको compare करोगे EMMC storage से सिर्फ इतना ही नहीं वीवो Y50 में battery तो 5000 mAh की दी गई है बट ये phone fast charging को support ही नहीं करता वेरस वीवो Z1X में battery 4500 mAh की है लेकिन box के अंदर ही आपको 22.5W का fast charger दिया गया है phone fast charging को support करता है तो ये एक major advantage मिल जाता है वीवो Z1X को अगर camera department में भी आए ना तो वीवो Z1X में rare side पे जो primary camera है वो 48MP का है और front में भी 32MP camera दिया गया है selfies capture करने के लिए वेरस वीवो Y50 में rare side पे primary camera 13MP का है 8MP का ultra wide angle lens और 2MP का macro 2MP का depth sensor even front camera भी 16MP का है even image quality किस phone की better होगी ये phone के processor के उपर भी depend करता है अब processor में आपको बता चुका हूँ वीवो Z1X का better है तो obviously बात है जो ISP है image signal processing वो भी वीवो Z1X की ही better होगी तो मुझे actually मैं समझ नहीं आ रहा कि कौन सी गुफा में ये phone दबा पड़ा था और अगर बाकी brands को देखे तो मैं बता चुका हूँ मतलब 17-18,000 रुपे में Note 9 Pro Max है Realme 6 Pro है Samsung A50s ये बहुत अच्छे phones है even 12-13,000 रुपे के अंदर भी अगर आपको कोई बढ़िया phone लेना है तो कल मैंने एक phone का review किया था मैं description में link दे देता हूँ नेक्स वीडियो में तिल दें यू गास वा ग्रेटे